राजनीत की ख़बरों से इतर आज अंत्रिक्ष से आई एक ख़बर बताता हूं ख़बर चोकाने वाली है दरसल दो अंत्रिक्ष यात्री पिछले पांच महिने से अंत्रिक्ष में फसे हैं और 2025 के फरवरी से पहले उनकी वापसी संभब नहीं दिख रही है यहां आपको बता दें कि ये दोनों अंत्रिक्ष यात्री सिर्फ आठ रोज के मिसन पर अंत्रिक्ष में गए थे और कुछ तक्नीकी गरवरी की वज़ा से ये दोनों पिछले पांच महिने से वहीं फसे हैं चिंता की बात ये कि उसमें से एक सुनीता बिलियंस का वजन तेजी से कम होने लगा है रहात की बात ये है कि सुनीता बिलियंस ने इस ख़बर का खंडन किया है अब आपको पूरी बात बताता हूं दरसल इसी साथ यानि 2024 के पांच जून को दो अंतरिक्ष यात्री सुनीता बिलियंस और बैरी बिल्मोर एक मिसन पर आठ रोज के लिए अंतरिक्ष की सफर पर निकले थे वोईंग का एक अंतरिक्ष यान के स्टार लाइनर दोनों अंतरिक्ष यात्री को लेकर अंतरिक्ष की सफर पर निकला था अगले रोज यानी 6 जुन को दोनों अंत्रिक्ष यात्री सफलता पुरवक अंत्रिक्ष एस्टेसन पर पहुँच भी गए इनको अंत्रिक्ष में 8 जुन का मीसन पूरा करके 14 जुन को वापस धर्ची पर लोट जाना था इस बिच अंत्रिक्ष यान के स्टार लाइनर से हीलियम लिख होने की ख़वर आने लगी इसके बाद पता चला कि स्टार लाइनर का थ्रस्टर खराब हो गया है नासा ने इसको ठीक करने का बहुत प्रयास किया पर वो सफल नहीं हो सके और ये दोनों अंतरिक्ष यात्री अंतरिक्ष में ही फस गए अब फरवड़ी तक इनके लोटने की संभावना है सुनीता बिलियम्स भारतीय मूलकी है फिलहाल वो नासा के एक अभियान पर अंतरिक्ष में है अंतरिक्ष से सुनीता बिलियम्स की एक तस्बीर आई है इस तस्बीर में वो काफी दूबली और कमजोड दिखाई दे रही है इसी तस्वीर के आने के बाद सुनीता विल्यम्स के बजन कम होने की चर्चा जोड़ पकरने लगा। हलागि सुनीता विल्यम्स ने सुएम इसका खंडन कर दिया है। आट जैसे का सुनीता बिल्यम्स ने भऒगा। बातचित की है इसमें उन्होंने बताया कि मुझे ऐसा लगता है कि मेरा वजन कम नहीं हुआ है उन्होंने कहा कि हम अपना वजन नियमित रूप से मापते हैं इसके लिए उनके पास स्प्रिंग मास है हलाकि सुनीता बिलियम्स स्वैम मानती हैं कि उनके स्रीर में कुछ बदल होते रहता है आप स्वैम देखिए अंत्रिक्ष में अंत्रिक्ष यात्री को किन किन मुस्किलों का सामना करना करना पड़ता है लिए् 1 त escola न्यां today nikola कि से भूप अची स्वार्म इस पर फूर कि कने थांट्डे स्वार्वी बिलियम्न इका लांट अल्या इंत्षर्त वार्वाण so let's take a look at that little piece of work come on in here we are at the throne this is awesome you might see the little um you might have noticed the little moon on the outside this is our orbital outhouse right here and of course it serves for two functions number two right here i'll show you but you see it's pretty small so you have to have pretty good aim and you'll be ready to make sure things get let go the right direction and it smells a little bit so i'm closing it up and that's of course for number two and this guy right here is for number one so they're sort of two slightly separate functions but you can do a little essentially both by hanging on right here and doing number one and number two i might add it's color coded so you really don't get it mixed up which is nice this is yellows for number one and also there's a selection of paper people always ask about toilet paper what do you do with toilet paper what kind of toilet paper do you have we have gloves here's a pretty cool place this is sort of like in your house where everybody meets in the morning after you wash your face brush your teeth you want to find something for breakfast and this is our kitchen you might notice there's all sorts of foods here it's like opening the refrigerator you got all your different stuff that you want to have drinks meats eggs vegetables cereals uh bread uh snack sunita williams or barry bill moore ko واپس لانے کے لیے ellen musk ki company spacex پریاس میں جوٹا ہے سبھی کچھ ٹھیک رہا تو sunita williams اور barry bill مور آگلے سال فروری میں دھرتی پر سکو سال واپس لوٹ چاہیں گے so something like this i'm pulling out barbecued beef brisket pretty yummy not only is this food made in the u.s but we also have food here from japan we've got russian food as you can see all these red containers are filled with food that's from russia and then we get some of our specialty stuff some things that we like some of our favorite stuff that your family can send up in fact i like fluffernutters and so i got sent up some fluff so i could make my fluffernutter with peanut butter so you have a lot of food up here no problems